पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप और ये गेम बड़ा है। Bihar में महागठबंधन के तरफ से राजद ने अपने 22 उम्मीदवारों के नाम सार्वजनिक कर दिए हैं। 22 नाम में काफ़ी नाम चौंकाने वाले सामने आ रहे हैं। आखिरकार जो 28 सीट पर राजद की लड़ाई थी उसमें 22 सीटों पर कैंडिडेट के नाम ही क्यों सार्वजनिक हुए हैं? बड़ा प्रश्न तो यही है। इतना ही नहीं, लालू प्रसाद यादव ने कुछ नामों पर बड़ा चौंकाने वाला फैसला ले लिया है अलग अलग लोकसभा क्षेत्रों के लिए। चलिए गेम बड़ा में आज इसी विषय पर चर्चा करेंगे कि आधी रात को आनन फानन में लालू प्रसाद यादव ने अपने लगभग जो सीटें हैं 25 सीटों में से 22 सीटों पर ही नाम का अनाउंसमेंट क्यों किया? सर, पहला प्रश्न तो यही है कि 22 सीटों पर इतनी हड़बड़ी हुई, 25 सीटें कुल मिलाकर के होती हैं राजद की, लेकिन सिर्फ 22 22 पर ही उम्मीदवारों के नाम आए हैं।
नहीं, राजद की अब केवल तीन सीटें तो कम हो गई ना, उन्होंने दे दिया है मुकेश सहनी को, तो उनके पास केवल बचती हैं तेईस सीटें और इस तेईस सीट में से बाईस सीट पर उन्होंने अनाउंस कर दिया है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
देखिए, हम इसके बाद वाली खबर में पड़ताल करेंगे कि वो एक सीट कौन सी है और क्या उसका पेच है, लेकिन पहले हम उस लिस्ट पर चर्चा करेंगे जो लिस्ट बहुत चौंकाने वाली है।
जी। जी। हम्म।
इस लिस्ट को देखिए, प्रथम दृष्टया आप देखेंगे तो आप सोचेंगे कि ऐसा नहीं है कि आ, ये जो नाम है वो नए हैं, ये सारे नाम पुराने हैं, लेकिन यहाँ कुछ अलग तरीके की रणनीति चल रही थी।
जी। जी।
देखिए, क्षेत्रीय स्तर पे अगर हम एक एक करके विश्लेषण करेंगे तो लंबा हो जाएगा।
हम्म।
मैं एज ए होल आपको बताते चलूँ। देखिए, जैसे एक जनरल परसेप्शन Bihar में जब से वो जातीय गणना हुई थी तो एक परसेप्शन बनाया जा रहा था कि Bihar में कुशवाहा समाज का वोट कम है, यादव समाज का वोट ज़्यादा है, इन जातियों का कम है, दलित जाति ज़्यादा है।
जी। जी।
तो यही अंदाज़ा लग रहा था कि पासवान, यादव इनको ज़्यादा टिकट देगी राजद।
हम्म, राजद बिल्कुल।
लेकिन उसमें एक बड़ा आप परिवर्तन देखिएगा, कुशवाहा, महतो, इन जातियों का आप देखिएगा कि बहुत ज़्यादा संख्या है।
जी।
इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि भाजपा ने अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ी है।
हम्म।
भाजपा ने उपेंद्र कुशवाहा और सम्राट चौधरी के माध्यम से एक बहुत बड़ा खेल कर दिया है कि भाजपा ने सबसे बड़ा जो वोट बैंक है लव कुश का, माने कोर वोट बैंक जो ओबीसी का है उसमें यादव छोड़कर, उसको अपने पाले में करने के लिए नीतीश,
हम्म। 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 जी जी जी। हम्म।
उपेंद्र कुशवाहा और सम्राट चौधरी को एक साथ कर लिया है।
जी।
तो ये तो कहीं ना कहीं एक बड़ा वोट बैंक है ना, और इस वोट बैंक को भाजपा जो अपने पाले में करने में सफल हो जाएगी तो ओबीसी का जो वेग है वो टूट जाएगा।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
फिर राजद या लालू यादव वो खेल नहीं खेल पाएँगे, जो आरक्षण खत्म कर देंगे, ये कर देंगे, उनको डरा के एक वोट जो बनता है वो पोलराइजेशन नहीं हो पाएगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। जी।
और अब पैटर्न देखिए, अगर आप लिस्ट में 22 लोगों के नाम जब देखिएगा तो आप शुरू से देखिए, गया से सरजीत पासवान, नवादा से श्रवण कुमार कुशवाहा, सारण से डॉक्टर रोहिणी आचार्य।
हम्म। जी। हम्म।
आप देखिए इसमें इसमें से तीन चार में से एक कुशवाहा यहीं हो गए।
जी।
फिर आप नीचे आइए, जमुई से अर्चना रविदास, देखिए ये ये जो जाति है इस जाति को टारगेट करना है।
हम्म। जी।
ये जाति वोट बैंक मतलब चिराग पासवान की तरफ न जाए, इसको खींच के अपनी तरफ लाना है।
जी जी जी।
तो
क्योंकि सुरक्षित सीट भी है इस वजह से।
जी, और यहाँ से चूँकि पासवान जाति के प्रत्याशी हैं उनके चिराग पासवान के उनके जीजा, तो इस वोट बैंक को वो अपनी तरफ टारगेट कर रहे हैं।
हम्म जी जी।
फिर नीचे आइए, बांका से जयप्रकाश यादव, इनका नाम लगभग कंफर्म था।
हम्म हम्म। जी।
बीमा भारती पूर्णिया से आपको पता है किन परिस्थितियों में इनको टिकट मिला है।
पूर्णिया से। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हालांकि पप्पू यादव ने इनको लगभग लिटरली लड़ाई से बाहर कर दिया है, तो बहुत संभावना इनके लिए नहीं खुलती हैं।
हम्म हम्म। जी।
दरभंगा में देखिए फिर यादव समीकरण आपको वापस आता है, श्री ललित यादव यहाँ से दिए गए हैं।
हम्म। जी।
बक्सर से सुधाकर सिंह को दिया गया है, राजपूत समाज से आते हैं, ये भी नाम लगभग तय था।
जी। जी।
सुपौल से देखिए चौंकाने वाला नाम है चंद्रहंस चौपाल, यहाँ से बैद्यनाथ मेहता तगड़े रेस में थे।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
जब उनका उस तरफ टिकट फाइनल नहीं हुआ बैद्यनाथ मेहता का, R R L M से जुड़े हुए थे और वॉलंटरी रिटायरमेंट लिया हुआ था उन्होंने, इसीलिए लिए थे कि चुनाव लड़ेंगे और क्षेत्र के लिए अपने काम करेंगे, लेकिन मौका नहीं मिल पाया उस तरफ।
हम्म। आरएलएम में। जी। हम्म हम्म हम्म। ये बड़ी पकड़ है उनके अपने क्षेत्रों में।
मैं तो यही सोच रहा हूँ कि सुपौल की लड़ाई भी त्रिकोणीय मत हो जाए।
हम्म। जी।
अगर यहाँ बैद्यनाथ मेहता चुनाव लड़ने आते हैं तो चंद्र चंद्रहंस चौपाल और जो दूसरे हैं दिलेश्वर कामत, इन दोनों के लिए बहुत कठिनाई होने वाली है, इन दोनों के लिए समस्या पैदा कर देंगे।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ त्रिकोणीय मुकाबला लगभग मुझे लगता है कि तय हो गया है।
हम्म। हम्म।
और लगभग पिछले 10-15 दिनों से आपको पता होना चाहिए कि बैद्यनाथ मेहता को अपने पाले में करने के लिए राजद हर तरह का प्रयास कर रही थी।
हम्म। जी।
वीआईपी भी चाहती थी कि ये सीट उनको मिल जाए ताकि बैद्यनाथ मेहता को ही लड़ाएं, लेकिन चलिए नहीं मिल पाया।
हम्म। हम्म।
पाटलिपुत्रा से मीसा भारती चुनाव लड़ रही हैं। देखिए मीसा भारती लगातार यहाँ चुनाव लड़ रही हैं, लगातार चुनाव हार रही हैं, लेकिन पता ही है आपको कि एक निश्चित तौर पर उनका वोट है।
हम्म। जी जी। हम्म।
लालू यादव के मन में हमेशा इस सीट को लेकर एक, एक अलग ही तरीके का माहौल रहता है।
हम्म। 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 जी।
और यादवों की जो का जो वोट है वो कहीं ना कहीं शहरी क्षेत्रों का एक चुनौती बन जाता है राजद के लिए, और इसे मतलब सबसे जो करीब होता है उसी की कुर्बानी दी जाती है।
बिल्कुल। हम्म।
मीसा भारती को बार बार भेज दिया जाता है कि जाइए लड़िए, जीत के लाने की कोशिश कीजिए।
हम्म।
सबसे डिफिकल्ट लड़ाई पूरे लालू परिवार की मीसा भारती ही लड़ती हैं।
मीसा भारती बिल्कुल।
अब हाँ
पाटलिपुत्रा उनके पुराने सिपाही लालू प्रसाद यादव के रामकृपाल मैदान में रहते हैं।
बिल्कुल। वैशाली में आप देखिए विजय कुमार शुक्ला उर्फ मुन्ना शुक्ला, ये चौंकाने वाला नाम है।
मुन्ना शुक्ला जी। जी।
वैशाली में जिस तरीके का विरोध इनका हुआ था और जिस तरह से इनको टिकट दे दिया गया, ये निश्चित तौर पर मुझे लगता है कि लड़ाई को एनडीए की तरफ मोड़ देता है।
हम्म।
बीना देवी कमज़ोर है, फलना ढिमका लगातार ये चल रहा था, लेकिन उस लड़ाई को ये सीधे तौर पर एक तरफा कर देता है।
हम्म।
आप देख लीजिएगा आगे चल के समझ में आपको आ जाएगा। ये रामा शुक्ला तो राम, रामा सिंह तो चाहते थे चुनाव लड़ना, एलजेपी में भी संपर्क कर रहे थे, लेकिन चिराग पासवान को उनको देना नहीं था, तो वक्त रहते वो चले आए थे राजद में, लेकिन राजद ने भी उनको वो सम्मान नहीं दिया जो डिजर्व करते, जो चाहते थे कि उनको मिले।
जी। हम्म। हम्म। जी जी।
चलिए अब अगली तरफ है औरंगाबाद से अभय कुमार कुशवाहा।
हम्म।
अभय कुशवाहा आपको पता ही जदयू में थे, बड़े करीबी थे नीतीश कुमार के।
हम्म।
आ, पता नहीं किस परिस्थितियों में इनको जाना पड़ा।
हम्म।
इस सीट पर भी त्रिकोणीय मुकाबला होने की संभावना थी।
जी।
नीरज कुमार यहाँ से ताल ठोक रहे थे, लेकिन मुझे लगता है कि इस सीट पर कांग्रेस अंदर अंदर कुछ खेल करेगी।
जी। हम्म।
यहाँ संभावनाएं अभी भी जीवित हैं।
हम्म।
हाजीपुर से आप देखिए शिवचंद्र राम का नाम है, ये नाम भी चौंकाने वाला है, क्योंकि शिवचंद्र राम को लेकर खबर आ रही थी कि इनको यहाँ से हटाया जाएगा, इस सीट पर इनको नहीं दिया जाएगा टिकट।
हम्म। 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 लेकिन फिर इन्हीं को मौका मिल गया।
आप फिर इन्हीं को मौका मिल गया।
हम्म।
उसके बाद आपको पता है अररिया को लेकर शहनवाज आलम, शहनवाज आलम जो हैं इनका आपको पता ही है कि किन, हाँ हाँ सी, सीधे लड़ाई, यहाँ भी त्रिकोणीय लड़ाई होने की संभावना है अररिया में, पूरी पूरी चांसेस हैं।
हम्म। हम्म। सरफराज से, सरफराज से विवाद लड़ाई रहता है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सरफराज को सर चर्चा हो रही थी, हम कल ही पब्लिक रिएक्शन करके आए हैं और चर्चा चल रही थी कि सरफराज और शहनवाज में किसे मिलेगा।
जी जी
तस्मुद्दीन के दो बेटे थे, जिस वजह से लड़ाई दोनों भाइयों में होती है, अंततः शहनवाज की जीत हो गई।
जी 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 अब जीत हुई ना, <laughs> अभी तो टिकट मिला है।
है। जी जी, मतलब टिकट में तो जीत हो गई ना उनकी।
दो भाइयों की लड़ाई में हर बार देखिए फायदा उठा ले जाते हैं यहाँ से भाजपा के प्रदीप सिंह, और लगता है इस बार भी वही होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
जहानाबाद से सुरेंद्र प्रसाद को दिया गया है टिकट।
हम्म।
कितनी लड़ाई होगी क्या होगा ये आगे समय बताएगा, मैं इन्हें इनके बारे में बहुत नहीं जानता हूँ।
हम्म।
मुंगेर से अनीता देवी महतो है, आपको पता ही है किस कि, इनको किनको कैसे क्यों दिया गया है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अशोक महतो की पत्नी आनंद फानन में शादी हुआ, वो सिवान वाला प्रकरण फिर से दोबारा राजद ने दोहरा दिया।
जी। उजियारपुर से आलोक कुमार मेहता को दिया गया है। आलोक मेहता बड़े नेता हैं, उनकी बात अलग है, उन, उनका नाम कटना संभव नहीं है किसी के लिए।
हम्म। हम्म। जी।
सीतामढ़ी से अर्जुन राय को दिया गया। सीतामढ़ी सीट पर भी पेच फंसा हुआ था।
हम्म।
सीतामढ़ी में लगातार रामेश्वर महतो भी रेस में थे।
हम्म।
अंतिम समय में सीतामढ़ी सीट में अर्जुन राय को चुन लिया गया।
हम्म।
मधुबनी से अशरफ फातमी को दिया गया, अली अशरफ फातमी को।
जी जी जी।
यहाँ भी देखिए चर्चा चल रही थी किसी और का नाम, अशरफ फातमी बहुत पहले से दावेदार थे, यहाँ से उनको दे दिया गया।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी।
वाल्मीकि नगर कांग्रेस मांग रही थी, कांग्रेस को नहीं दिया गया। प्रवेश मिश्रा बैठ गए हैं, लेकिन हालांकि बैठेंगे नहीं, मुझे लगता है यहाँ भी त्रिकोणीय मुकाबला झेलना पड़ेगा।
हाँ, झेलना पड़ेगा।
वो चुनाव लड़ने के लिए ताल ठोक रहे हैं। दीपक यादव को टिकट दिया गया है। बताया जाता है कि दीपक यादव पूर्व में भाजपा से जुड़े रहे हैं कि नहीं, मैंने डायरेक्ट जुड़े हैं कि नहीं पता, ये नहीं पता।
हम्म। हम्म।
चर्चा खूब हो रही है इस बार।
मैं भाजपा छोड़ के आए हैं दीपक यादव, ये चर्चा है।
हाँ, शिवहर से महिला वर्सेस महिला कर दिया गया है।
हम्म।
श्रीमती ऋतु जायसवाल को दिया गया है।
जी।
ऋतु जायसवाल पिछली बार चुनाव बहुत कम मार्जिन से हारी थी विधायक का, उससे पहले सेलिब्रिटी फिगर रहा है इनका।
जी जी जी।
मधेपुरा से प्रोफेसर कुमार चंद्रदीप को दिया गया है। तो ये लिस्ट है, लेकिन इसमें 22 ही नाम है।
हम्म।
एक नाम मिसिंग है।
हम्म।
सिवान की सीट का आप देखिए कहीं जिक्र नहीं है।
बिल्कुल, मतलब
सिवान की सीट बहुत महत्वपूर्ण सीट है।
हम्म।
सिवान की सीट पर निश्चित तौर पर आप समझ लीजिए कि पेंच फंसा हुआ है और उस पेंच को हम जांच पड़ताल के तहत खोलने की कोशिश करेंगे, हम बताने की कोशिश करेंगे अपने दर्शकों को कि आखिर वो कौन सा खेल है।
हम्म। हम्म।
देखिए जमुई में जैसे अर्चना रविदास को जैसे टिकट दिया जा रहा, दिया गया है, यहाँ से आपको पता है कि आईपी गुप्ता कांग्रेस से मांग रहे थे।
जी जी बिल्कुल।
इस तरह से नवादा सीट पर भी कांग्रेस मांग रही थी।
हम्म।
बहुत सारी सीटें इसमें ऐसी हैं जहाँ से कांग्रेस मांग रही थी लेकिन कांग्रेस को दिया नहीं गया, तो उसका क्या असर पड़ेगा वो भी देखेंगे और जो दी गई हैं सीटें वीआईपी को, उन पर भी क्या असर होगा वो भी हम देखेंगे।
हम्म। हम्म। चलिए, तो 22 सीटों पर लालू प्रसाद यादव ने अपने उम्मीदवारों को फाइनल कर दिया है। बाकी जो बची एक सीट सिवान की, क्या पेच फंसा है? अगले जांच पड़ताल में हम आपको अपने संपादक नमन मिश्रा सर के साथ जुड़कर उस पर जांच पड़ताल करवाते हैं कि क्या मा-, मामला चल रहा है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। गेम बड़ा में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।